नमस्कार सुमित जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
अंजू जी नमस्कार।
सुमित जी, मोहन भागवत ने ऐसा क्या कह दिया कि ओवैसी को मिर्ची लग गई? उन्होंने यही तो कहा कि हिंदू एकजुट हो जाओ, भारत हिंदू राष्ट्र है। ऐसी बातें तो ओवैसी रोज करते हैं, रोज वो मुस्लिम समुदाय से एकजुट होने को कहते हैं, तो तब तो किसी ने एतराज नहीं किया, लेकिन उनको भागवत से बड़ी प्रॉब्लम हो गई।
अंजू जी, इनकी जो सियासत है वो हमें डिवाइड कर कर ही चलती है और इनको लगता था कि हिंदुओं को हमने डिवाइड कर दिया, अब हिंदू डिवाइडेड ही रहेगा और हमारी जो सियासत है वो बढ़ती जाएगी। अभी तो हमने 230 या 235 लिए हैं, अब अगली बार ये एक एक करके हम स्टेट्स जीतते जाएंगे, स्टेट की पावर भी हमारे हाथ में आएगी, सेंटर की भी हम लेकर ही जाएंगे। और ये तो सपने देख रहे हैं कि अगले एक डेढ़ साल में इन्होंने गवर्नमेंट घेर देनी है, क्योंकि राहुल गांधी को किसी जगह से एक आश्वासन मिल गया है कि आपकी गवर्नमेंट, मोदी जी की गवर्नमेंट को हम गिरने वाले हैं और तुम अगले प्रधानमंत्री बनने वाले हो। अगर आप उसकी स्टेटमेंट देखेंगे आपको हमेशा रिफ्लेक्शन आएगी एज if कोई प्रधानमंत्री बोल रहा है इस देश का। ये बोलता था मोदी जी को हमेशा कि सूट बूट की सरकार, और खुद भारत में होता है तो एक टी शर्ट में डाल के जाता है, लेकिन जब ये दुबई में भी गया था तो वहां पर सूट डाल के गया था 48 डिग्री के टेम्परेचर में। अभी यूएसए गया है तो वहां पर भी सूट बूट वाली सरकार वाला आदमी ये वहां पर गया था ऐसे कि ये प्रधानमंत्री हो भारत का। वो दूसरी बात है, इसको सुनने के लिए कोई नहीं आया, बट फिर भी प्रधानमंत्री ऑनलाइन तो बना ही दिया है लिबरांडो ने और मुसलमानों ने इसको। और वो कई बार लिखते भी हैं, आपके मैंने कई बार वीडियोस के नीचे देखा है, कमेंट्स में, मेरी वीडियो के नीचे भी आता है कि हमारा प्रधानमंत्री राहुल गांधी जिस दिन बनेगा उस दिन हम हिंदुओं को बताएंगे। तो आप समझ सकती हैं कि दर्द कहाँ है। दर्द एक ही चीज़ का है कि हिंदू यूनाइट होगा तो इनकी सरकार कभी भी नहीं बन सकती, इनके प्यारे राहुल गांधी की, और उसके बैसाखियों के ऊपर ये अपनी सियासत को चलाना चाहते हैं और कुछ भी नहीं है जिसके कारण मिर्चें हैं। तो आप अंडरस्टैंड कर सकती हैं कि जिसने इतने बड़े बड़े ख्वाब देखे हों कि हमने गज़वे हिंद करना है, हमने यहाँ पर हिंदुओं को ख़त्म करना है, सनातन को ख़त्म करना है, अगर यहाँ के 100 करोड़ 90 करोड़ हिंदू इकट्ठा हो गया तो इनका क्या होगा? इनके तो सारे जो सपने हैं कि हमने 35, पहले तो बोलते थे कि दो हज़ार सैंतालीस तक हमने इसे इस्लामिक कंट्री बनाना है, अब इन्होंने बोलना शुरू कर दिया है 2035 तक ही हम पूरा कर लेंगे। जिस दिन राहुल गांधी की गवर्नमेंट आएगी उसके एक डेढ़ साल में यहाँ पर हिंदुओं को खत्म कर दिया जाएगा। तो जो ये सपना लेकर बैठे हैं 2035 का, वो टूटता हुआ दिखाई देता है, तो दर्द तो होगा ही। तो ये जिसको बोलते हैं ये स्वाभाविक है। So I don't feel any remorse कि यार ये ओवैसी ने क्यों बोल दिया। अब उसे और तवज्जो भी क्या करती हैं। ओवैसी आपको कभी ये बोलेगा हिंदुओं इकट्ठे हो रहे हो बहुत अच्छी बात है, मुसलमानों को ये बोल सकता है, हिंदुओं को तो डिवाइड करके ही इनकी दुकान चलती है और दुकानदारी चलाने के लिए किसी भी हद तक गिर सकते हैं। ये मुझे लगता है कि अभी और इसके ऊपर समझाने की जरूरत नहीं है।
पर आपको लगता है कि मोहन भागवत जी ने जो स्टेटमेंट दिया वो कम से कम हरियाणा के विधानसभा चुनाव से पहले आता तो फायदेमंद रहता, क्योंकि बीच में काफी मनमुटाव भी देखने सुनने को मिला लोकसभा चुनाव के दौरान भी कि आरएसएस बीजेपी के साथ नहीं है। नड्डा जी ने जो स्टेटमेंट दिया था उससे भी संघ के बहुत से लोग नाराज थे, कहा यही जाता है कि उसका खामियाजा बीजेपी ने भुगता। तो आपको लगता है कि टाइमिंग थोड़ी गलत होगी, भागवत जी थोड़ा पहले बोल लेते?
पहली बात यह है कि भागवत जी ने बोला क्या है, हिंदुओं यूनाइट हो जाओ। भाई सुनने के लिए स्टेटमेंट बड़ी अच्छी लगती है, पॉलिटिकल स्टेटमेंट भी है। मोदी जी ने भी बोला कटोगे तो बटोगे, बटोगे तो कटोगे। योगी जी ने भी बोल दिया, अब भागवत जी बोल रहे हैं। वो भाई जब आप खुद ही कटे फिर रहे हो, सारे जो टॉप के लीडर्स हैं एक दूसरे की शक्ल देखना पसंद नहीं करते, आप एज अ रोल मॉडल आपको हम देखते हैं as a leader of Hindu समाज, और आप खुद ही लड़ते जा रहे हो, खुद ही यूनाइटेड नहीं हो, और हमें बोलते हो यूनाइट हो जाओ। यूनाइट कैसे हो जाए और किसके लिए हो जाए, जब आपकी जो लड़ाइयाँ हैं जो बंद कमरों में होनी चाहिए थी ओपन में आ गई हैं, और ओपन में आने के बाद आप हमें बोलते हैं, वही आदमी जो लड़ाइयाँ कर रहा है खुद, और हमें बोलता है आप लड़ाई मत करो। How is it possible? That means कहीं ना कहीं स्टेटमेंट में करनी और धरनी में फर्क है। इसीलिए ये statements you know they are going to deaf ears. पहली बात ये। दूसरा, शायद हरियाणा हारने की जो आहट है इनको सुनाई दे रही है, और इनको लगता है कि भाई अगर हरियाणा गया तो आप समझ सकती हैं कि जो पंजाब का जो पूरा का पूरा ये था आंदोलन किसानों का, अब वो बॉर्डर खोल दिए जाएंगे। हरियाणा के जो रोक के रखा था बीजेपी ने वो खुल जाएंगे। दिल्ली ऑलरेडी केजरीवाल के पास है, ये आग अब दिल्ली तक आएगी। जब आग आपके घर तक आई तो आपने हमें बोलना शुरू कर दिया यूनाइट हो जाओ। जब हम चीखते रहे कि सर हमने आपको तीन बार जिताया है, आप प्लीज़ हमारे लिए कोई काम कीजिए, हमारे हिंदुओं की जो बेसिक प्रॉब्लम्स हैं, वक्फ बोर्ड हमारी प्रॉपर्टीज़ को छीनता जा रहा है, आप उसको कोई रोकिए, ये डेमोग्राफी चेंज हो रही है, आप इसके लिए कोई काम कीजिए। हमारी बहू बेटियां हर उठा के वो कन्वर्ट कर देते हैं, उनको लव जिहाद में फंसाते हैं, इसके ऊपर काम कीजिए। पैन इंडिया ये काम होना चाहिए, ना कि सिर्फ यूपी में। लेकिन कोई भी काम नहीं किया गया। वेस्ट बंगाल में क्या कुछ हुआ संदेश खली में और आरजी हॉस्पिटल वाले में क्या कर लिया किसी ने। जब हम देखते हैं कि हमारा कोई सुनवाई नहीं है, ऊपर से आपने हमें हमें बोल दिया यूनाइट हो जाओ, हिंदू यूनाइट करो वरना कट जाओगे। भाई आग आपके घर तक आई तो आपने हमें यूनाइट होने के लिए बोल दिया। जब हमारे घर पर आग थी तब भी हम आपको बोल रहे थे कि सर आप प्लीज यूनाइट हो जाओ, अगर आप डिवाइडेड रहेंगे तो हमारी कंट्री कहीं की नहीं रहेगी। तो जब सेक हमारे घर में आया तब हम चीखे, अब सेक आपके घर में आया तो आप चीख रहे हैं। सुनने वाला कौन है? ना आपने हमारी सुनी, ना हम अब आपकी सुन रहे हैं।
क्योंकि देखिए दो सौ, दो सौ चालीस सीटों पर आकर बीजेपी रुकी है तो उसकी कोई ना कोई वजह तो होगी, बिना वजह तो ये सब नहीं हुआ। अगर उत्तर प्रदेश में सैंतीस सीटें समाजवादी पार्टी जीत लेती है सुमित जी, तो उसकी भी कोई ना कोई वजह होगी। और अगर ये कहा जा रहा है मोहन भागवत की तरफ से कि हिंदू एकजुट हो जाओ, तो वो भी मानकर चल रहे होंगे कि हिंदू एकजुट नहीं थे तभी ये सब कुछ हुआ।
इसीलिए स्टेटमेंट आया ना। लेकिन सबसे बड़ी बात तो ये कि अभी कुछ दिन पहले मोहन भागवत जी कह रहे थे कि जो राहुल गांधी कहते हैं कि जाति जनगणना होनी चाहिए, वो भी कह रहे थे जाति जनगणना होनी चाहिए लेकिन उसका राजनीतिक फायदा नहीं उठाया जाना चाहिए। तो फिर जाति जनगणना का राग राहुल गांधी अलाप ही क्यों रहे थे? इसीलिए तो बोल रहे थे कि उसका राजनीतिक फायदा उठाया जाए, और उसकी एक तरह से उसकी बात पर मोहर भी लगाई थी मोहन भागवत ने।
देखिए मोहन भागवत जी, मुझे आजकल समझ नहीं आती, राहुल गांधी की भाषा बोल रहे हैं, केजरीवाल पांच पांच क्वेश्चंस पूछता है भागवत जी से। ऐसा प्यार क्या आ गया है कि मोहन भागवत जी बड़े ना जिसको बोलते हैं सुर्खियों में है, बीजेपी पूछ रही है, कांग्रेस पूछ रही है, इधर से केजरीवाल पूछ रहा है, और केजरीवाल ने तो जिसके साथ हाथ लगाया या जिसके क्वेश्चन पूछे उसका तो बंटाधार होना तय है। लेकिन हम बात करते हैं हिंदुओं की। इन्होंने बोला हिंदुओं आप यूनाइट हो जाओ। मैं पूछता हूं 2014 में क्या हिंदू ही नहीं था जिन्होंने यूनाइट होकर कांग्रेस की इतनी स्ट्रांग गवर्नमेंट को नीचे गिरा? मनमोहन सिंह दुनिया के सबसे बड़े अर्थशास्त्री, उनकी गवर्नमेंट को घेरना इतना आसान नहीं था, पूरे दुनिया के पैसे लगे थे मनमोहन सिंह के ऊपर, और हमने वो रिमोट कंट्रोल ही उठाकर बाहर फेंक दिया। क्या मुसलमानों ने कांग्रेस की गवर्नमेंट को घेरा था या हिंदुओं की यूनिटी ने आपकी गवर्नमेंट लेकर आए थे मोदी जी की? 2019 में भी यही हाल हुआ कि सभी बोलते थे कि मोदी जी की गवर्नमेंट दोबारा नहीं आएगी, लेकिन हिंदुओं ने दोबारा से अपने देश के हित में आकर ये काम किया, मोदी जी को दोबारा जिताया। 24 में भी यही हाल हुआ। लेकिन जो खमियाजा है वो बिल्कुल सही कहा आपने, जब इनकी लड़ाइयां सड़कों पर आई और स्टेटमेंट्स आनी शुरू हो गई कि हमें आरएसएस की जरूरत नहीं है, हम खुद अपने बलबूते पर जीत जाएंगे, जब आपने ऐसे बचकानी हरकतें करनी शुरू कर दी और जिसने ये सारा कुछ किया जिसके कारण आपको एक प्राइस पे करनी पड़ी, आपने उसे कैबिनेट मंत्री बना दिया। तो जब ऐसे आप काम करेंगे तो जो सामने वाले हैं, आरएसएस ने सेल्फलेसली काम किया है। पिछले 75 सालों में हमने देखा कि इंडिपेंडेंस हो, इंडिपेंडेंस के बाद भी उन्होंने हमेशा एक लॉन्ग टर्म प्लानिंग लेकर चले। जो अगर आप देखेंगे जो बजट आता है हमारा, बजट कभी भी एक साल का नहीं आता है। मोदी जी ने जो बजट दिया है हमेशा 25 साल का, अगले 25 साल में हम क्या करने वाले हैं उसकी नींव हम आज रखने वाले हैं। क्या ये कोई भी पॉलिटिकल पार्टी पूरे दुनिया में आप कभी देख लीजिए, कभी भी 25 साल का रोड मैप नहीं देता है, ना ही बजट 25 साल के लिए बनाया जाता है। मोदी जी ने किया क्योंकि ये आरएसएस की आइडियोलॉजी रही है कि नेशन फर्स्ट, पार्टी इंडिविजुअल हमेशा ही बाद में आते हैं, पहले नेशन फर्स्ट होता है। लेकिन आज आपने अपने ही एजेंडा को, जो नेशन फर्स्ट था उसको भुलाकर अपने आपस के जो मन मुटाव है उसको सामने ले आए, और उसके बाद आपने एक प्राइस पे करवाई हमसे ही। हम ही हिंदुओं को जिसको यूनाइट करने के लिए बोल रहे हैं, प्राइस तो हमने पे की है।
जो सपने हम देख रहे थे कि साढ़े तीन सौ, चार सौ आएगा, हम पूरे कॉन्स्टिट्यूशन में जो गलत काम हुए हैं, जो इमरजेंसी के टाइम पर जो डाल दिए गए थे, उनको रिमूव करने के लिए हमें टू थर्ड की मेजोरिटी की जरूरत थी।
जी।
हमारे तो सारे सपने आपने वैसे ही ढेर कर दिए, जो सोचते थे कि पचहत्तर साल के बाद हमें न्याय मिलेगा अपने ही देश में। तब जब ये सारे काम आपने किए, अपनी लड़ाइयाँ सड़कों पर लेकर आए, तो हिंदू यूनाइट कैसे होगा?
बिल्कुल।
तो आज जो आप गुहार कर रहे हैं क्योंकि आपके घर में आग लगी है, इसी चीज़ का फायदा ओवैसी भी उठा रहा है, कांग्रेस भी उठा रही है और सारा ऑपोजिशन के साथ साथ इवन इंटरनेशनल पावर्स जो यहाँ पर मोदी जी की गवर्नमेंट को घेरने की पूरी कोशिश कर रहे हैं कि कुछ हो जाए मोदी जी की गवर्नमेंट गिरनी चाहिए, वो सारे जो बोलते हैं इकट्ठे हो गए हैं and they are now much more powerful than what our government is. But देखते हैं आगे आगे क्या होता है।
पर ये जो ओवैसी है, जिस तरह की वो भाषा का इस्तेमाल कर रहे थे, उनका कहना था कि बहुत ही खतरनाक माहौल हो जाएगा, ना सिर्फ हिंदुओं के लिए बल्कि दलितों के लिए, क्रिश्चियंस के लिए, मुस्लिम मुस्लिम्स के लिए। तो ये हिंदुओं और दलितों का जो फर्क वो समझा रहे थे, ये भी तो अपने आप में बहुत कुछ कहता है सुमित जी।
अंजू जी, वो कभी भी शिया सुन्नी की बात नहीं करते, वो हमेशा बोलेंगे हम मुसलमान, बाकी बहत्तर तरह के ही मुसलमान हैं, लेकिन सारे मुसलमान बोलेंगे, जबकि इनकी डिविजन्स तो हमारी डिवीजन से भी बहुत ज़्यादा आगे हैं। हमारे तो यहाँ पर ही बोलते हैं कि दलितों को अलग कर, करने का रीज़न है, क्योंकि दलितों को अलग करके हिंदू और दलित के बीच में जो डिवाइड मुसलमानों ने और कांग्रेस ने क्रिएट करी है, ये जानबूझकर है, बहुत सोची समझी एक बहुत गहरी चाल है और ये कामयाब भी होते जा रहे हैं उस चक्कर में। इसलिए ये जब भी बात करेंगे हिंदू मुसलमान दलित, यानी कि हिंदू और मुसलमान के बाद दलित आता है, फिर क्रिश्चियन और बाकी की कम्युनिटीज के बारे में ये बात करते हैं। इसी को बोलते हैं डिवाइड एंड रूल। और शायद इसी का जो मैसेज है वो मोदी जी ने देने की कोशिश भी करी कि कांग्रेस का सिस्टम हमेशा ही डिवाइड एंड रूल का होता है। भाई उनका अगर मोटो है डिवाइड एंड रूल का, आपका मोटो क्या है? क्या आपने सभी को इकट्ठा कर कर यूनाइट करने की कभी कोशिश करी कि सारा हिंदू समाज इकट्ठा होकर एक झंडे के नीचे आए? यस, मैं कई मोमेंट्स देखता हूं जहां पर पूरा कंट्री इकट्ठा हुआ था। जब डीमोनेटाइजेशन हुआ, आपने करप्शन के खिलाफ एक इतना बड़ा मुहिम चलाई कि सारा देश इकट्ठा हो गया, सभी भारत की बात करते थे। उसके बाद आपने सर्जिकल स्ट्राइक्स करे, सारा देश आपके साथ था, एक झंडे के नीचे खड़ा हो गया कि हम आपके साथ हैं। आपने राम मंदिर के लिए जब काम करना शुरू किया, सारा देश 22 जनवरी को आपके साथ था कि यस जय श्री राम एक नेशनल एंथम बन गया था उस वक्त। तो आपने ये मोमेंट्स क्रिएट करे हैं along the way the last ten years. लेकिन मुझे लगता है कि इसके अलावा और बड़े-बड़े काम करने ज़रूरी थे।
करने की जरूरत है।
जैसे पहले मैंने बोला है, जो हमारी बेसिक लाइफ की प्रॉब्लम्स हैं, जो हमें हर रोज़ फेस करनी पड़ती हैं, जो आग हमारे घर तक आ रही है, उसको भी अगर सॉल्व किया होता तो पूरा देश आपके पीछे होता।
जी।
और शायद उसी डायरेक्शन में आप काम कर रहे हैं, जो वक्फ बोर्ड का जो काम है शायद उसी डायरेक्शन में है कि इसके बाद जैसे ही वक्फ बोर्ड को ख़त्म या उसको चेंज किया जाएगा, उसको डाइल्यूट किया जाएगा, ये पूरा देश, ये दलित और हिंदू वाले काम नहीं रहेगा, ये पूरा देश दोबारा से इकट्ठा होगा।
सर अभी तो
और इसी चीज़ की जो मिर्चें हैं वो ओवैसी को लग रही हैं।
सर, ओवैसी एंड कंपनी का तो आप ये देखो ना, ओवैसी संसद में शपथ लेता है जय फिलिस्तीन बोलकर, और कैसे नसरुल्लाह के लिए पूरे देश में छाती पीटी जा रही है, कश्मीर से लेकर केरल तक, उत्तर प्रदेश में आप देखिए, ये आज सात तारीख है, सात अक्टूबर है, एक साल पहले हमास ने क्या कुछ किया था इजराइल में घुसकर, वो आतंकवादी हमला था ना, लेकिन ये उस आतंकवादी हमले को भी जस्टिफाई करते हैं, तो उसको कैसे देखा जाए? उसको लेकर तो हम कह सकते हैं ना कि पूरे देश में एक तरह से ये कितनी बुरी तरीके से एक एजेंडा चला रहे हैं। हमारी सरकार का क्या स्टैंड है और इनका क्या स्टैंड है, ये देश से बिल्कुल अलग ही जा रहे हैं।
अंजू जी, देश से, देश के साथ तो कभी थे ही नहीं, तो ये देश के, देश के अलग जा रहे हैं, तो देश के, देश से अलग भी हैं और आइडियोलॉजी भी अलग है, क्योंकि जब उनका एजेंडा ही है कि हिंदुओं को हिंदुओं के ही कंट्री में खत्म करना है, इनको कन्वर्ट करना है और इस देश को छीन कर हमने यहाँ पर इस्लामिक कंट्री बनाना है, तो ये हमारे कभी हो ही नहीं सकते। और ये एक से ऊपर से लेकर नीचे तक सभी के सभी ऐसे ही हैं। मैं हमेशा बोलता हूँ ये तीस करोड़ जिहादी हैं, ये इनमें इंसान एक भी नहीं है। वो क्यों बोलता हूँ? आप देखिए ये आउटरीच का काम मोदी जी ने जे एंड के में कितना ज़्यादा किया, वहाँ पर डेवलपमेंट का काम किया है, वहाँ पर तीन सौ सत्तर के बाद वहाँ पर टूरिज्म बढ़ना शुरू हो गया एंड अरबों रुपए वहाँ पर लोग खर्च कर आते हैं। और आज जैसे ही एक बड़ा कॉकरोच मारा गया है, सारे के सारे सड़कों पर आ गए, इंक्लूडिंग स्मॉल किड्स, छोटे-छोटे बच्चे भी वहां पर रो रहे थे कि ओहो हो, हमारा बड़ा कॉकरोच आपने ऊपर भेज दिया।
हम्म। हर घर से नसरुल्लाह निकलेगा, हर घर से नसरुल्लाह निकलेगा, ये
हाँ, और घर घर से नसरुल्लाह निकलेगा। और आप सोचिए, देखिए उस नसरुल्लाह के साथ भी कितना बुरा हुआ। वो सोच रहा था कि ऊपर जाके मुझे बहत्तर हूरें मिलेंगी, वहां जाके पता लगा कि उसे नर्क में जगह मिली है, रेड कारपेट दिया गया उसको, वीआईपी ट्रीटमेंट मिला है नर्क में घुसने के लिए। इसलिए रोना और धोना इनका निकल रहा था। और इससे आपको एक चीज समझ आ गई होगी कि अगर गाजा पट्टी में आपको, या पैलेस्टीन के जो एरिया है वहां पर गाजा पट्टी है, तो भारत में हर स्टेट में गाजा पट्टियां इन्होंने बना के रखी हैं और हर गाजा पट्टी में हमास के जो आ, लोग हैं वो हमारे देश में पनप रहे हैं। ये तो सिर्फ आपको एक झलक दिखा रहे हैं वो कि देखिए हम उनको सपोर्ट कर रहे हैं। जिस दिन एक्चुअल में सपोर्ट करेंगे, असला इन्होंने ऑलरेडी इकट्ठा किया हुआ है, पत्थर इनके हर के घर में है, पेट्रोल बॉम्ब इन्होंने रखे हुए हैं, ये तो आग लगाने में एक सेकंड लगाएंगे, सिर्फ राहुल गांधी की तरफ से इशारे की ज़रूरत है। ओवैसी की शायद इतनी बात नहीं सुनेंगे जितना राहुल की सुनेंगे। क्यों? क्योंकि राहुल ने इनको गारंटी दे दिया है कि जिस दिन मैं प्रधानमंत्री बनूंगा, जय श्री राम बोलने वालों को भूखे मरवाऊंगा मैं, और इनका सब कुछ छीन कर मैं आपको दे दूंगा। ये हिंदुओं को अभी भी समझना चाहिए कि बेशक उनको ना तो भागवत जी की बात समझ आ रही है, ना मोदी जी की, ना योगी जी की। शायद आपकी और मेरी बात ये समझ आ, आ जानी चाहिए इनको कि राहुल गांधी ने गारंटी दिया हुआ है मुसलमानों को कि मैं सब कुछ छीन कर उनसे आपको दे दूंगा, आपके तो मंगलसूत्र तक खींच के उसने देने की प्रॉमिस किया हुआ है। तो आप समझ सकती हैं कि इशारा राहुल गांधी ने बड़ा क्लियरली दिया हुआ है मुसलमानों को। इसीलिए मोदी जी ने एक स्टेटमेंट भी दिया आज, जो बहुत गौर देने वाली बात है। उन्होंने बोला कि राहुल गांधी को मालूम है या कांग्रेस को मालूम है कि उसका वोट बैंक पक्का है, वो हिलने वाला नहीं है, वो उसी को वोट देगा, मैं जो मर्जी कर लूँ इनके लिए, लेकिन मेरा वोट बैंक क्या मेरे साथ है? That means he was very clear कि मुस्लिम वोट मुझे नहीं मिलेगी। इनको इतनी तो समझ आ गई मोदी जी को कि सबका साथ और सबका विश्वास पॉसिबल ही नहीं है इस कंट्री में। उनको साथ आपका चाहिए जब कुछ फ्री में लेना हो आपसे, लेकिन जो विश्वास है उनको कांग्रेस के ऊपर ही है, क्योंकि उनको गारंटी दिया हुआ है आपको छीन के दूंगा। और मोदी जी को शायद उन्होंने आपको एक ढके तरीके से एक क्वेश्चन पूछा है कि उनका वोटर बैंक उनके साथ है, क्या मेरा वोटर बैंक मेरे साथ है? तो question was very clear, loud and clear कि मेरा वोटर ही मेरे साथ नहीं है तो मैं लड़ूं तो लड़ूं किसके लिए। लेकिन मेरा काउंटर क्वेश्चन भी है कि Modi ji, now you have to ask yourself, अगर तीन बार ये वोटर आपके साथ था, अभी क्यों नहीं है? बस इसी में मैं ख़त्म करना चाहूँगा।
नहीं, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। और दूसरा एक चीज आप ये देखो कि आर्टिकल 370 हटने के बाद जो जैसे हालात जम्मू कश्मीर में बने हैं, हर कोई देख रहा है कि वहां पर जनजीवन कितना सामान्य हो गया। आप तमाम वीडियोस देखिए चुनाव प्रचार के दौरान के, सब कुछ मिला है उनको, बच्चे स्कूल जा रहे हैं, सब कुछ नॉर्मल है, फिर भी वो बीजेपी को वोट नहीं करेंगे। एजेंडा उनका बिल्कुल क्लियर है कि मोदी जो मर्जी कर लें, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास कर लें, लेकिन वो लोग बीजेपी को वोट नहीं देंगे। तो इसी से पता चल जाता है कि वो किस एजेंडे से चल रहे हैं। पर जो ये नसरल्लाह के लिए सर छाती पीट रहे हैं, इन सबको तो गाड़ियों में भर भर के वहां भेज देना चाहिए, इनको यहाँ रखना ही नहीं चाहिए।
मैंने अंजू अंजू जी
जब जब ये यहाँ रहकर उसके लिए चिंतित है, तो वहां मैदान में कूदना चाहिए।
अंजू जी, मैंने वीडियो बनाया था एक कि मोदी जी आप उल्टी गंगा क्यों नहीं बहाते? भाई हमने बचपन से दो चीजें सीखी हैं कि उल्टी गंगा बहाना और अगर सीधी उंगली से घी ना निकले तो टेढ़ी आपको करनी पड़ती है, हमने बचपन से सुना है।
रेडी करना।
आपको याद होगा कि जब यूक्रेन का वॉर शुरू हुआ था रशिया के साथ, तो मोदी जी ने एक, एक प्रोजेक्ट बनाया था ऑपरेशन गंगा। तो उसके अंदर जितने भी छात्र अपने स्टूडेंट्स फंसे हुए थे यूक्रेन में, उन सबको बुलाया गया सेफली यहाँ पर भारत में, उनको लेकर आए। और इवन की युद्ध भी रुकवाना पड़ा हर रोज दो दो तीन तीन घंटे के लिए। तो मोदी जी की पावर है कि युद्ध तक रुकवा देते हैं कि अपने बच्चों को बाहर निकालना है। तो मैंने मोदी जी के लिए एक छोटा सा वीडियो बनाया था। I asked him कि सर आप उल्टी गंगा क्यों नहीं बहाते हैं, कि जो इतना छाती पीट रहे हैं कि पैलेस्टीन, हाय साडा पैलेस्टीन, हमारे ओए बच्चे, जिसके लिए वो वीडियो बनाते हैं वो एक्टिंग वाली भी, उसको भी देखकर ये रोते रहते हैं। तो आप एक काम कीजिए, उल्टी गंगा बहाइए, उल्टा ऑपरेशन गंगा शुरू कीजिए। ये सारे लोग जो हैं इनको शिप्स में भर के, प्लेनों में भरकर इनको सबको पैलेस्टीन भेज दीजिए गाजा में, ताकि वहां जाकर उनके सपोर्ट में खड़े हों। और बाकी जो कुछ रह जाएं, जो कहीं नहीं नहीं हम गाजा नहीं जाना चाहते, उनको अब लेबनान भेज दीजिए, हिजबुल्लाह के जो हेडक्वार्टर्स है उसके पास, जिसको उड़ा दिया गया, लेकिन वहां पर फिर भी खड्डों में जाकर ये रह तो सकते हैं, टेंट टुंट लगाकर वहां पर सपोर्ट दिखाएंगे।
भाईचारा तो निभा सकते हैं भाई, भाईचारा तो निभा सकते हैं।
इसमें ड-, हाँ, उसमें डबल फायदा है।
आपको डबल फायदा है। एक, आप दुनिया को बताएंगे कि हम पैलेस्टीन के साथ खड़े हैं, हम सपोर्ट करने को तैयार हैं, हमने यहां से जो सपोर्टर्स थे उनको स्पेशली भेजा है पूरी शिप्स भर भर कर। तो एक तो आपकी वाहवाह हो जाएगी, जितने लिबरांडू हैं वो मोदी जी की तारीफें करने शुरू कर देंगे, जो इनके लिए अगेंस्ट इनके बोलते हैं वो रुक जाएगा, और यहां पर जो ये रोना पिटना है वो भी इनका खत्म हो जाएगा। और, और एक ऐसी प्रॉब्लम भी है जो परमानेंट हमारे देश में है, वो भी खत्म हो जाएगी जब ये सारे वहां चले जाएंगे। तो एक तीर सौ निशान, तो आपको उल्टी गंगा बहाई देनी चाहिए, ये परमानेंट इलाज है।
लेकिन आप ये सोचिए कि सऊदी के किंग, वो जो किंग, क्राउन किंग है, क्राउन प्रिंस है, वो क्या कहते हैं कि हमें कोई लेना देना ही नहीं है, जो कुछ लेबनान में हो रहा है हिजबुल्लाह और नसरल्लाह से हमारा कोई लेना देना नहीं। अगर किसी ने मक्का मदीना में आकर एक पोस्टर भी लगाने की कोशिश की, नारे भी लगाने की कोशिश की, तो उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। तो जो ओरिजिनल मुस्लिम्स हैं वो वहां पैलेस्टीन से दूर खड़े रहना चाहते हैं, हमास से दूर खड़े रहना चाहते हैं, हिजबुल्लाह से दूर खड़े रहना चाहते हैं। लेकिन जो हमारे भारत पर पाकिस्तान में कन्वर्टेड है उनको बड़ी फिक्र हो रही है।
मोदी अंजू जी, ये हमेशा मैंने एक स्टेटमेंट सुना बचपन से, नया नया मुसलमान जो होता है ना, वो पांच बार नमाज बड़ी ऊंची ऊंची पढ़ता है, वो पांच बार बड़ी ऊंची ऊंची नमाज पढ़ता है नया नया मुसलमान।
मुल्ला।
तो यही वाला हाल है जो ये इंडियन सब कॉन्टिनेंट में ये कन्वर्टेड, वही डर के माहौल में ये कन्वर्ट हो गए थे, या तलवार के जोर पर या लालच के जोर पर ये सारे छाती पीटते हैं। एमबीएस ने एक चीज़ और बोल दी जो आज ही बोली है। उन्होंने बोल दिया कि यहाँ पर ना तो किसी मस्जिद में, ना तो उनके लिए कोई प्रेयर्स करी जाएगी, कोई दुआ की जाएगी, ना कोई स्टेटमेंट दिया जाएगा, कुछ भी नहीं मैं अलाउ करूंगा। और पिछले ही महीने 198 लोगों को टांग भी दी गया, दिया गया है। अभी तक ये भी पता नहीं लगा कि ये ये पिछले 15-20 सालों में सबसे ज़्यादा हैंगिंग्स एक ही महीने में करी हैं। और मुद्दा वही था, जिसने भी झंडा उठाया सिवाय अपनी कंट्री का, उसे ऊपर पहुंचा दिया गया। यानी कि ऊपर बहत्तर हुरों की भी शॉर्टेज इनके पास होती हुई दिखाई देती है। और सऊदी अरेबिया ने ही शुरू किया है। सऊदी अरेबिया ही वो कंट्री है जिसने बार बार यूरोप को भी और पूरे वर्ल्ड को बोला था कि आप इन जानवरों को अपने कंट्रीज में आने की परमिशन दे रहे हैं, ये आपके लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी। हम बेवकूफ़ नहीं हैं, ना यूएई, ना सऊदी, ना कतर, ना ओमान। ये सपोर्ट बेशक कतर आपको बाहर से सपोर्ट करता हुआ दिखाई देता है, लेकिन अपने कंट्री में इन जिहादियों को आने नहीं देता। इन कन्वर्टेड लालची जो कमज़ोर दिल के लोग हैं इनको आने नहीं देता। उनको मालूम है ये जानवर हैं, ये राक्षस बन चुके हैं और राक्षसों का सिर्फ वध किया जाता है, उन्हें मारा भी नहीं जाता। ये तो हमारे सनातन भी बोलता है और सऊदी अरेबिया वाले और यूएई वाले भी यही आइडियोलॉजी को लेकर चलते हैं। बार बार वार्न कर रहे हैं कि इन राक्षसों को ख़त्म ही करना पड़ेगा, इनको आप पनाह नहीं दीजिए, ये आपके लिए नासूर बन गए हैं। और शायद ये मैसेज मैं उनकी तरफ से मोदी जी को भी देना चाहूँगा।
आप सही कह रहे हैं कि जहाँ-जहाँ भी यूरोप में आप देख लीजिए, जहाँ-जहाँ भी इन लोगों को पनाह दी गई है, वहाँ किस तरह का माहौल रहा है। लंदन का हालत आप देख लीजिए, बल्कि अब तो कुछ एक कंट्रीज़ ने इनके वोटिंग राइट्स भी खत्म कर दिए हैं और इनको वहाँ से डिपोर्टेशन का काम भी शुरू कर दिया गया है। छोटे-छोटे कंट्री यूरोप के हैं जो ये सब कर रहे हैं। तो एक स्ट्रॉन्ग जिसे कहते हैं ना, कोई रणनीति लेकर आना ही पड़ेगा। लेकिन फिलहाल तो अभी ओवैसी को थोड़ी मिर्ची लगी है कि ऐसे हिंदू कैसे एकजुट हो सकते हैं, क्योंकि अगर 100 करोड़ हिंदू एकजुट हो गया फिर तो आप सोच सकते हैं क्या होगा। अगर एक परसेंट भी सड़कों पर उतरा है तो क्या होगा। यही बोलते हैं ना ओवैसी भी कि अगर एक परसेंट मुसलमान भी सड़कों पर उतरा है तो बवाल हो जाएगा। और रोज तो भड़काऊ भाषण उस तरफ से आते ही रहते हैं। अगर एक सीधा सा स्टेटमेंट मोहन भागवत जी ने दे भी दिया है कि हिंदू एकजुट हो जाओ, तो पता नहीं उसको लेकर इतना बवाल क्यों मचा है। लेकिन सुमित जी, आपने समय निकाला इस महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा करने के लिए, बहुत महत्वपूर्ण जानकारी मेरे दर्शकों को दी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, भारत माता की जय हो, वंदे मातरम और जय श्री राम।
जय श्री राम।